नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। यदि आप 2023 कैलेंडर ईयर 2023 में भूमि पूजन करना चाहते हैं, शुभ मुहूर्त को जानना चाह रहे हैं, आप नए घर का निर्माण कार्य प्रारंभ करना चाह रहे हैं, भूमि आपने खरीद ली है, तो बिल्कुल आप सही जगह पे हैं। वैसे सारी आपको सटीक चीज़ें बताई जाएगी कि कब कब तिथि है। सबसे पहले जान लें कि भूमि पूजन क्यों क्यों किया जाता है। अपने यहाँ सनातन धर्म में ये परंपरा रही है कि प्रकृति की पूजा, भूमि की पूजा, वास्तु पुरुष की पूजा एवं पंच तत्व की पूजा सदियों से चली आ रही है। जब हम कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ करते हैं तो हम पूजा पाठ अवश्य करते हैं और घर तो जीवन में लोग एक ही बार बनाते हैं, इसलिए अति आवश्यक है कि आप अपने प्रकृति देवता की, पृथ्वी माता की, भूमि देवता की, अपने पितरों का आशीर्वाद प्राप्त करके कोई भी शुभ कार्य आप प्रारंभ करें तो आपका कल्याण होगा, सकारात्मकता की वृद्धि होगी। तो ये कौन कर सकता है? घर के जो प्रमुख व्यक्ति हैं वो पति पत्नी इस पूजा में। आइए हम जानते हैं कि 2023 में कब कब शुभ मुहूर्त है। सबसे पहले जान लें कि भूमि शुभ पूजन और शुभ मुहूर्त। जनवरी की बात करें तो जनवरी में सनातन धर्म के हिंदू कैलेंडर के अनुसार कोई तिथि निकलकर नहीं आती है। फरवरी की बात करें तो फरवरी में आपके पास 10 फरवरी 2023 समय होगा 9:15 सुबह से बारह बज के पंद्रह मिनट दोपहर तक। मार्च की बात करें तो मार्च में जो तिथि निकल के आ रही है, मार्च में दो दिन निकल के आ रहा है, एक 9 मार्च को, दूसरा 10 मार्च। 9 मार्च को आपका शुभ समय शुरू होता है सुबह सात बज के अट्ठाईस मिनट से दोपहर बारह बज के अट्ठाईस मिनट तक। और 10 मार्च को जो शुभ समय आ रहा है भूमि पूजन के लिए वो आ रहा है सात बज के चौबीस मिनट से दस बज के पच्चीस मिनट तक। अब आइए हम देखते हैं कि अप्रैल में कोई तिथि निकल कर नहीं आ रही है। इसी प्रकार अप्रैल, मई, जून, जुलाई एवं अगस्त, इन चार महीनों में अपने यहाँ हिंदू सनातन कैलेंडर के अनुसार कोई तिथि भूमि पूजन के लिए नहीं आ रही है। तो क्या इसका अर्थ है भूमि पूजन नहीं हो सकती है? कुछ तिथियां भी ऐसी होती है जिनमें कोई भी कार्य किया जा सकता है, वो आपको लोकल पंडित अवश्य बता देंगे। आइए बात करें अब हम सितंबर महीने की। सितंबर महीने में 2 सितंबर को शुभ दिन है, इसमें समय होगा आपका सात चालीस से बारह सोलह। पच्चीस सितंबर को जो समय निकल के आ रहा है सुबह छः बज के बयालीस मिनट से आठ बज के छब्बीस मिनट रात्रि तक। सत्ताईस सितंबर को एक शुभ समय आपके लिए निकल कर आ रहा है भूमि पूजन के लिए, सुबह सात बज के चालीस मिनट से दस मिनट दस बज के अड़तीस मिनट रात्रि तक, मतलब पूरे दिन भर का समय आपके लिए। तो सितंबर में कुल तीन दिन आपके लिए आ रहे हैं।
अक्टूबर माह की बात करें तो अक्टूबर माह में कोई भी तिथि गृह पूजन के लिए, भूमि पूजन के लिए, गृह पूजन नहीं, भूमि पूजन के लिए अक्टूबर माह में कोई भी तिथि निकल कर नहीं आ रही है। नवंबर माह की बात करें तो इसमें 23 नवंबर और 24 नवंबर, 23 नवंबर को सुबह सवा सात बजे से रात्रि 9 बजे तक और 24 नवंबर को सुबह सात बाईस से रात्रि नौ बज के आठ मिनट तक पूरे दिन नवंबर में आपको दो तिथियां मिल जाती है। अब हम बात करें दिसंबर तिथि की तो दिसंबर में एक दिन शुभ मुहूर्त निकल कर आ रहा है भूमि पूजन के लिए, सुबह आठ पचपन से बारह बज के पाँच मिनट दोपहर तक। यदि इस प्रकार से हम देखते हैं तो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, सिर्फ नौ तिथियां 2023 में सिर्फ नौ तिथियां निकल के आ रही है कि आप भूमि पूजन कर सकते हैं। क्या इसके अलावा कोई तिथियां नहीं है? बिल्कुल, इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी तिथियां हैं जिसमें कोई भी शुभ कार्य किए जा सकते हैं। यदि आपको लगता है कि आप, अब हमने जो समय बताया, सबसे पहले ये जान लें, समय आपके एरिया और क्षेत्र के अनुसार कुछ परिवर्तन हो सकते हैं, लेकिन तिथियां यही रहेगी जो हमने बताया है। इसके अलावे भी कुछ तिथियां होती है, कुछ शुभ मुहूर्त होते हैं जिसमें कोई भी शुभ कार्य किया जा सकता है। आप यदि किसी एक अच्छे पंडित से, अच्छे ज्ञानी जो इनके शास्त्र के ज्ञाता हों, जो इस प्रकार के पूजा पाठ से संबंधित कार्य करते हैं, यदि आप उनसे संपर्क करते हैं तो वो फिर आपको कई तरह के तिथियां बता सकते हैं कि आप इन तिथियों में भूमि प्रारंभ पूजा कर सकते हैं। तो उन तिथियों से उनसे संपर्क करके आप अवश्य करें। ये जो तिथियां और ये जो समय बताया गया है, ये एक स्टैंडर्ड मानक है। आपके यहाँ इससे तिथियां तो यही रहेगी, लेकिन थोड़ा समय वेरी।